आज हम जानेंगे पत्र कैसे लिखे जाते हैं। तो पत्र एक दूसरे तक संदेश पहुँचाने के माध्यम होते हैं। इनके द्वारा घर परिवार के समाचार, अपने मन के भाव और विचार आदि प्रकट किए जाते हैं। मित्रों, संबंधियों, संपादकों, सरकारी कर्मचारियों आदि को पत्र लिखे जाते हैं। पत्र लिखना भी एक कला है। इनके द्वारा व्यक्ति के ज्ञान और व्यक्तित्व का भी पता चलता है। अब हम जानेंगे पत्रों के प्रकार। पत्र दो प्रकार के होते हैं। एक होता है औपचारिक पत्र और दूसरा अनौपचारिक पत्र। औपचारिक पत्र औपचारिक पत्र होते हैं जिन व्यक्तियों के साथ पारिवारिक संबंध नहीं होते, उन्हें लिखे जाने वाले पत्र औपचारिक पत्र कहलाते हैं। प्रार्थना पत्र, प्रधानाचार्य को पत्र, संपादक को पत्र, व्यापार संबंधी पत्र, कार्यालय पत्र आदि औपचारिक पत्र के अंतर्गत आते हैं। और अनौपचारिक पत्र जिन व्यक्तियों के साथ व्यक्तिगत अथवा पारिवारिक संबंध होते हैं, उन्हें लिखे जाने वाले पत्र अनौपचारिक पत्र कहलाते हैं। मित्रों, संबंधियों आदि को लिखे जाने वाले पत्र अनौपचारिक होते हैं। औपचारिक पत्रों को हम दो वर्गों में बांट सकते हैं, जैसे आवेदन पत्र और व्यावसायिक पत्र। आवेदन पत्र क्या होते हैं? आवेदन पत्र नौकरी के लिए विभिन्न संस्थानों को अथवा प्रधानाचार्य प्रधानाचार्य को अवकाश लेने हेतु जो पत्र लिखे जाते हैं, उन्हें आवेदन पत्र कहते हैं। अपनी अथवा घर के किसी सदस्य की अस्वस्थता के कारण अवकाश लेने हेतु, शुल्क मुक्ति हेतु, प्रार्थना करते हेतु अथवा घर के किसी भाई बहन, चाचा मामा आदि को शादी में सम्मिलित होने के लिए प्रधानाचार्य प्रधानाचार्य जी से अनुमति प्राप्त करने के लिए साधारणतः ऐसे आवेदन पत्र लिखे जाते हैं। और व्यावसायिक पत्र दुकानदारों या व्यापारियों को, पुस्तक विक्रेता या प्रशासक को, समाचार पत्रों के संपादन को, सरकारी अफसरों को जो पत्र लिखे जाते हैं, इसके अंतर्गत आते हैं। अनौपचारिक पत्र जिन व्यक्तियों के साथ व्यक्तिगत अथवा पारिवारिक संबंध होते हैं, उन्हें लिखे जाने वाले पत्र अनौपचारिक कहलाते हैं। मित्रों, संबंधियों आदि को लिखे जाने वाले सभी पत्र अनौपचारिक होते हैं।
अब हम जानेंगे औपचारिक पत्रों को कैसे लिखना है। जैसे अगर हमको अवकाश के लिए आवेदन पत्र लिखना है तो उसमें क्या क्या बहुत ज़रूरी है, किसको हमको ज़रूर ही डालना है। जैसे जिससे पत्र लिखा गया, जैसे सेवा में प्रधानाचार्य महोदय, ये हमें ज़रूर लिखना है। विश्वविद्यालय का नाम और पता, जैसे विद्यालय का नाम हो गया ज्ञान भारती विद्यालय, अल्दाना चार्टर स्कूल, ऐसे आप कोई भी विद्यालय का नाम लिख सकते हैं। उसका पता लिखना पड़ेगा, जैसे सेक्टर 25 चंडीगढ़, अवकाश के लिए अनुरोध। विषय क्या है? विषय है हमारा अवकाश के लिए अनुरोध। विषय मतलब सब्जेक्ट। संबोधन, किसको बताना है, किसको हम संबोधित कर रहे हैं, श्रीमान, महोदय, इस तरीके से हमें लिखना है। अवकाश लेने के कारण, क्या कारण है? सविनय निवेदन है कि मुझे पिछले दो दिनों से ज्वर से पीड़ित हूँ, डॉक्टर ने चार दिन तक विश्राम करने के लिए कहा है, तो ये एक कारण हो गया। अवकाश की अवधि, कितना समय आप अवकाश लेना चाहते हैं, कितने दिन के लिए अवकाश लेना चाहते हैं, तो उसके लिए कृपया मुझे 13 अक्टूबर से 16 अक्टूबर तक अवकाश प्रदान करने का कष्ट करें। आभार मतलब thanks कि आपने उसका आभार प्रकट प्रकट किया। इस कार्य के लिए मैं हृदय से आपका आभारी रहूँगा। सधन्यवाद। प्रार्थना पत्र प्राप्तकर्ता से संबंध, आपकी क्या उनसे रिलेशन है, आपकी आज्ञाकारिणी शिष्य मतलब स्टूडेंट। लिखने वाले का नाम, आपको अपना नाम लिखना है, कौन सी आप कक्षा में पढ़ते हैं, अनुक्रमांक क्या है, उसका सेक्शन क्या है, दिनांक क्या है, तो लेकिन उसमें ईयर डिफाइन नहीं करते हैं। तो यही सब औपचारिक पत्रों में आता है। अब हम जानेंगे अनौपचारिक पत्र। अनौपचारिक पत्र कैसे लिखे जाते हैं। जैसे मित्र को पत्र लिखना है तो उसे हम कैसे लिखेंगे, तो इसमें पत्र लिखने वाले का पता ज़रूर लिखना है। पहले हमको पत्र लिखने वाले का पता, जैसे 116 सेक्टर 8 करनाल, उसका पिन कोड डाल दिया। दिनांक लिखनी पहले ज़रूरी है। उसके बाद संबोधन, किसको संबोधित कर रहे हैं, किसको आप पत्र लिख रहे हैं। अभिवादन, संभाषण, हार्दिक बधाई। पत्र लिखने का क्या कारण है, किस वजह से आप लिख रहे हैं। लंबी प्रतीक्षा के पश्चात आज तुम्हारा पत्र पाकर मन आनंदित हुआ। तुमने निबंध प्रतियोगिता में प्रथम स्थान प्राप्त किया, यह पढ़कर मैं झूम उठा। तुम्हारी इस सफलता पर बधाई देने के लिए लेखनी मचल उठी, मतलब लिखने का मन बहुत ज़्यादा हुआ, इसलिए मैंने आपको पत्र लिखा। अन्य सूचनाएँ लिखिए, तुम वास्तव में इस सम्मान के सच्चे अधिकारी हो। तुम्हारी सुंदर हस्तलिपि और समुचित ज्ञान से मुझे विश्वास था कि यह सम्मान तुम्हें ही मिलेगा। प्रतिभा तथा साधना का यह सफल तुम्हारे तथा हमारे लिए अत्यंत गौरव की बात है। मैं तो ईश्वर से प्रार्थना करूँगा कि मेरा प्रिय मित्र इसी तरह दिन दुगनी, रात चौगनी प्रति, प्रगति करता रहे मतलब उन्नति करता रहे। तो ये सब अन्य उनकी बड़ाई लिखनी है, अन्य उनकी चीज़ें लिखनी है। समापन मतलब खत्म कैसे करना है? माँ माता पिताजी को प्रणाम कहना, निहारिका मतलब अपने भाई बहनों को असीम स्नेह देना। पत्र पाने वाले से संबंध क्या है? तो तुम्हारा मित्र और पत्र लिखने वाले का नाम लिखना है, जैसे कि पंकज शर्मा। अगर आपको यह पत्र लिखना पसंद आया है तो और आगे की जानकारी के लिए पत्र लिखे हुए पत्रों को जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना व लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद। Bye bye.